वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे
वंदे मातरम। विश्व में भारत ही एक ऐसा देश है जहां अलग अलग धर्मों के बावजूद भारत एक है। गर्व की बात इसलिए है क्योंकि हम खुद को सुरक्षित और स्वतंत्र महसूस करते हैं। इसके लिए हमें शुक्रिया अदा करना चाहिए अपने सोल्जर्स का। हम रात को सोएं, इसके लिए वो सारी रात सीमा पर जागते हैं। एक समय था जब देश को सीमा के बाहर से भी खतरा था, पर हालात बदल चुके हैं। आज हमारे देश को बाहर से ज्यादा भीतर से खतरा है। आतंकवादी हमारे देश में आतंक फैलाकर हमारा सुकून और चैन छीनने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो ना तो कभी अपने इरादों में कामयाब हो पाए थे और ना अपने मंसूबों में कभी कामयाब हो पाएंगे। सीमा पर सेना के जवान देश की रक्षा करते हैं, देश के अंदर पुलिस के जवान हैं लोगों की रक्षा के लिए। हमारी सीक्रेट सर्विस और सीबीआई के लोग अपनी जान दांव पर लगाकर देश के लोगों की जान बचाते हैं। हमारे देश की जनसंख्या 120 करोड़ हो चुकी है। 120 करोड़ लोगों की रक्षा सिर्फ मुट्ठी भर पुलिस के जवान करते हैं। आतंकवादियों और मासूम नागरिकों के बीच हमारे जांबाज पुलिस के जवान और सीक्रेट एजेंट्स खड़े होते हैं। आतंकवादियों की गोलियों के सामने पुलिस के जवान सीना तान कर खड़े हो जाते हैं। वो गोली खाकर खुद शहीद हो जाते हैं, पर देश के मासूम लोगों के ऊपर आंच नहीं आने देते। हमारे देश के सीक्रेट एजेंट्स आतंकवादियों के घर में घुसकर उनके नापाक इरादों को बर्बाद कर देते हैं। जब तक भारत मां के वीर सपूत देश के लिए जान की आहुति देते रहेंगे, कोई आतंकवादी, कोई संगठन अपने नापाक इरादों में कामयाब नहीं हो सकता। आइए आज के इस पावन दिन पर हम सब मिलकर अपने इन जवानों को सल्यूट करें और शपथ लें कि हम एक हैं और एक रहेंगे।
Good morning everyone.
Good morning sir.
Gentleman, हम सब के लिए ये एक बहुत बड़ी खबर है, बड़ी भी और बुरी भी। मुझे ये information research and analysis wing से मिली है। इस बात को ध्यान में रखते हुए मैंने ये इमरजेंसी और इम्पोर्टेंट मीटिंग बुलवाई है।
बताइए बात क्या है?
इस इंफॉर्मेशन के मुताबिक हमारे देश पर अब तक का सबसे बड़ा और भयानक आतंकवादी हमला होने वाला है। ये देखिए।
आपके हिसाब से यह केस किसे देना चाहिए?
मिस्टर Gopikrishnan, जो हमारे सदर्न रीजन के डेप्यूटी डायरेक्टर हैं।
फैसला बिल्कुल सही है।
Nandini madam, थोड़ा जल्दी बाहर आइए।
हाँ, आ रही हूँ बाबा। अब तक पूरा नहीं हुआ?
बिल्कुल पूरा हो गया मैडम, आपकी ड्रेस प्रेस हो गई। ये बताओ तुम्हारी छुट्टियां कब से?
देखिए, मेरी छुट्टियों में आप काम करते हैं और आपकी छुट्टियों में मैं अपना काम करती हूँ। यही तो हमारा रूटीन है।
नो, इस बार मैं तुम्हें एक बड़ा सरप्राइज देने वाला हूं।
पक्का ना?
पक्का।
<laughs>
भाई कहाँ चली गई?
मंदिर गई है, कल तक वापस आएगी। खाना मैंने बनाया है, कैसा लगा तुम्हें?
सच बताऊं या फिर झूठ बोलूं?
तुम मुझसे झूठ भी बोल सकते हो।
<laughs> एक बार तो मैं झूठ बोल चुका हूं।
कब?
जब पहली बार मैंने तुमसे कहा था कि तुम खूबसूरत हो।
यूं? <laughs>
10 बजे तक वीडियो कॉन्फ्रेंस में पहुंच।
Good morning sir.
Good morning sir.
Hello sir.
Hello GK, how are you?
I am fine sir. Sir आप थोड़ा परेशान लग रहे हैं, एनीथिंग रॉन्ग?
यस, raw ने एक शॉकिंग न्यूज़ भेजी है। एक आतंकवादी ग्रुप हमले की साजिश में है और ये सब लोग इंडिया में घुस चुके हैं। हमें इन्हें रोकना है। इस ऑपरेशन में तुम और मिस्टर शेषाद्री दोनों इंचार्ज रहोगे, समझ गए जीके?
जी बिल्कुल सर.
सारे स्टेट्स के डीजीपीज को इन्फॉर्म कर दिया गया है, इसमें वो तुम्हारी पूरी तरह से मदद करेंगे।
Okay sir.
इस ऑपरेशन के लिए अपने ऑफिसर्स तुम खुद चुन लो, तुम्हें पूरी छूट है।
सर
बाकी सारी डिटेल्स मैंने तुम्हें भेज दी है। All the best.
thank you sir. Seshu,
Sir.
Southern state के सभी बड़े पुलिस ऑफिसर्स के साथ मीटिंग अरेंज करवाओ जल्दी।
Okay sir.
Good morning sir.
Good morning sir. Sir आपके लिए वेट कर रहे हैं।
या गुड मॉर्निंग। ठीक है। Hi chief.
Hello Anwar Hussain. <laughs> कैसे हो तुम?
Fine sir, how are you?
I am great.
ये ACP Shiv Kumar है, सेलम से।
Hello sir, मैं शेषाद्री हूँ, भोपाल से।
Hello,
हाय
हेलो।
आओ। जैसे ही ये केस मुझे सौंपा गया उसी वक्त मुझे तुम्हारी याद आई।
सर,
इस तरह के केसेस में तुम्हारे जैसे सीनियर ऑफिसर्स के अलावा मैं किसी और के बारे में नहीं सोच सकता।
मैं आपको मायूस नहीं करूंगा सर।
This way. आप सब लोगों ने जो अभी WTC पर अटैक देखा वो सिर्फ एक ट्रेलर था। WTC पर हुए हमले से कहीं ज्यादा घातक हमला वो हमारे भारत देश पर करने की फिराक में है और यह भी पता चला है कि कुछ आतंकवादी भारत देश में घुस चुके हैं। हम उस ग्रुप के लीडर के बारे में नहीं जानते, ना ही उसके प्लान के बारे में। सिर्फ उसका नाम जानते हैं, मलिक। शायद ये उसका नकली नाम है। पहले वो इस प्लान को बाहर से ऑपरेट करने वाला था, लेकिन वो और उसका ग्रुप इंडिया में आ चुका है। ये फूल प्रूफ प्लान के साथ इंडिया में आया है, लेकिन अभी तक कुछ भी नहीं हुआ है। ये मत समझना कि ये कुछ नहीं करेगा, मतलब किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है। जितनी भी भीड़ भाड़ वाली जगह हैं और ओवर सेंसिटिव प्लेसेस हैं, उन पर कड़ी नजर रखो। एक मिनट का भी आराम नहीं है, ये बात ध्यान में रखिए। Now you know what you have to do. 24 घंटे अपने आप को चौकन्ना रखिए और एक बात हमेशा याद रखिए, गलती की कोई गुंजाइश नहीं।
देखो, हर एक गाड़ी की ठीक से तलाशी लेना।
सर, इसकी मौत बड़ी अजीब तरह से हुई, इसलिए हमने आपको पहले इन्फॉर्म किया।
एक ही झटके में काम तमाम हो गया इसका।
इसको देखकर तो ऐसा ही लगता है कि किलर ने स्टिलेटो ब्लेड का इस्तेमाल किया है जो पेशेवर कातिल इस्तेमाल करते हैं।
कोई प्रोफेशनल किलर लगता है।
सर, ये बॉडी हमें समंदर में मिली और बॉडी मिलने के 3 दिन पहले इस आदमी की मौत हुई थी। इसका मतलब ये मर्डर इस महीने की 23 तारीख को हुआ।
तुमने मिसिंग केसेस को चेक किया?
आसपास के सभी पुलिस स्टेशंस में चेक कर लिया सर, मिसिंग केस नहीं है।
जहां बॉडी मिली थी वहां तुम्हें और कोई चीज मिली, जैसे आईडी कार्ड, मोबाइल फोन या और कुछ?
नहीं।
यह भी तो हो सकता है कि किलर ने मारने के बाद इसका सारा सामान निकाल लिया हो।
सर, बॉडी यहां पर मिली थी हमें।
Hands up, everybody, hands up, hey. Hands up, everybody, hands up. Hands up, everybody, hands up, hey. Hands up, everybody, hands up. Come in at the dance and you have to dance up. When you hear the reggae music and you put your hands up, and you smoke the ganja and you put your hands up. Everybody them a jump up and I put them, put them, put them, put them.
आखिर ये मरने वाला था कौन बेचारा? इसका मर्डर हुआ तो आखिर क्यों? इसकी मौत के पीछे जरूर कोई राज छुपा है और उसी राज में हमारे सारे सवालों के जवाब। Anwar
Sir,
please come. Murder यहीं पर हुआ था।
भाई, ऐसी टोपी हमारे यहाँ तो पहनी ही नहीं जाती। सच कहूं तो मैंने ऐसी टोपी पहली बार देखी।
हिंदुस्तान में ऐसी टोपी कम लोग पहनते हैं। हाँ, बर्मा के मुसलमान ऐसी टोपी ज्यादा पहनते हैं।
आप बता सकते हैं कि हिंदुस्तान में इस तरह की टोपी कहाँ पहनते हैं?
जब 1967 में बर्मा में दंगे हुए थे तो वहां के मुसलमान भागकर हिंदुस्तान आ गए थे और उस वक्त तमिलनाडु के कन्याकुमारी डिस्ट्रिक्ट में जाकर बस गए थे। वो लोग अभी भी अपनी पहचान बनाने के लिए ऐसी टोपी पहनते हैं।
अस्सलाम वालेकुम। हम लोग थोड़ी पूछताछ करने आए हैं।
फरमाइए जनाब।
आप ऐसे किसी आदमी को जानते हैं जो इस तरह की टोपी पहनकर मस्जिद आता दिखा और बाद में गायब हो गया?
ये तो किसी बर्मा मुस्लिम की टोपी है। यहाँ तो कई लोग ऐसी टोपी पहनते हैं, इसलिए बताना बहुत ही मुश्किल है कि ये टोपी किसकी हो सकती है। मस्जिद में कई मुसलमान इस तरह की टोपी पहनकर आते हैं।
सर 23 तारीख को मेरे यहाँ से कुछ लोग कोचिन गए थे।
नाम बताओ।
उनके नाम हैं, हाँ सर दो लोग थे, एक था हैदर और दूसरा यासीन। लेकिन सर दोनों में से बस एक ही वापस आया था।
हैदर का एड्रेस क्या है?
सर उसका मकान नंबर है 49, मोहल्ला अट्टापल्ली और गांव टेंगापल्लम।
और यासीन का?
सर वो भी उसी गांव में रहता है।
कौन है आप? हैदर घर में नहीं है।
तुम्हें कैसे पता चला कि हम हैदर के लिए आए हैं?
वो हैदर शहर गया है किसी जरूरी काम से।
हम भी जरूरी काम से ही आए हैं।
मेरी बेटी की शादी की कार्ड लेने गया है। आप वहां क्यों जा रहे हैं?
पता चल जाएगा।
आप कौन हैं? मेरे घर में क्यों घुसे चले आ रहे हो? आखिर आप लोग चाहते क्या हो?
हैदर को छोड़िए, यासीन कहाँ है?
यासीन? वो कौन है?
वो कौन है?
क्या है ये?
ये आप बिल्कुल ठीक नहीं कर रहे हैं।
आप लोग हमें परेशान क्यों कर रहे हैं?
वो बिल्कुल बेकसूर है। मेरा भाई ऐसा कर ही नहीं सकता।
आपसे मैंने कहा ना हमारा बेटा शहर गया है, आपको समझ में नहीं आता?
उसने ऐसा कुछ नहीं किया है। आपके पास क्या सबूत है?
इतनी देर से देख रही हूँ, आप हमारे घर की चीजों को हाथ लगाए जा रहे हैं। अरे कहाँ जा रहे हैं आप?
हैदर, पुलिस ने तुम्हें चारों तरफ से घेर लिया है, चुपचाप बाहर आ जाओ। Come on, रुक जाओ,
छोड़ दीजिए इसे, मेरा बेटा
अम्मी नहीं सर,
ले जाओ इसे।
बेकसूर है।
अम्मी अम्मी अम्मी।
मैं सच कह रही हूँ, उसने कुछ भी नहीं किया।
खामोश, पुलिस को अपना काम करने दो।
Good morning sir.
Good morning. उसने मुंह खोला या नहीं?
नहीं सर।
नहीं सर।
हाँ भाई, 22 तारीख को तो कोचिन क्यों गया था?
हाँ सर, मैं अपनी बहन की शादी के कार्ड लेने गया था सर।
तूने यासीन को क्यों मारा?
मैंने नहीं, मैंने किसी को नहीं मारा सर।
तो और फिर किसने मारा उसे?
ए, तूने ही उसको मारा है और झूठ बोल रहा है।
पता नहीं सर, मैं सच कह रहा हूँ, मैंने उसे नहीं मारा। हाँ, हाँ, हाँ।
सर ये ऐसे अपना मुंह नहीं खोलेगा, इसकी जरा धुलाई करनी पड़ेगी तब बोलेगा ये।
नहीं सर, नहीं सर, मुझे कुछ नहीं पता। मैं सर, मुझे कुछ नहीं पता, मैं क्या बताऊं?
ए, झूठ बोल रहा है, जल्दी सच बोल।
अगर मैंने आपको सच बताया तो वो शेख मोहम्मद मुझे मार देगा सर।
ए, शेख से डरने की जरूरत नहीं है, उसे भी हम उठा के लाएंगे।
अनवर, लेकिन शेख मोहम्मद ने कहा था वो इसे जानता ही नहीं।
नहीं नहीं सर, शेख मोहम्मद झूठ बोलता है।
और क्या?
उसी ने तो मुझे कोचिन भेजा था सर, मैं सच कह रहा हूँ। वो 22 तारीख को मेरे घर पर आया था। सलाम वालेकुम भाई।
वालेकुम सलाम। शादी की तैयारी कैसे चल रही है?
बहुत अच्छी चल रही है भाई।
ले ये पैसे ले, मेरे काम से कोचिंग जाना है। अपनी बहन की शादी की टेंशन बिल्कुल मत लो। ये ले और पैसे रख।
आपके रहते क्या टेंशन भाई, मैं कोचिन जाके आता हूँ, शादी तो आपकी दुआ से हो ही जाएगी।
अल्लाह निगहबान हो तुम्हारा, कोई गड़बड़ मत करना, ध्यान रहे।
ठीक है भाई।
हैदर भाई, वैसे इस बक्से में है क्या? आखिर तुम मुझे बता क्यों नहीं रहे हो?
यासीन देख, तुझे हमारी दोस्ती की कसम है, ना तो इस बारे में तू मुझसे कुछ पूछेगा और ना ही किसी को कुछ बताएगा, समझ गया ना? चुपचाप चल।
मैं तो बस ऐसे ही पूछ रहा था।
ए चुप ना।
ये पार्सल अगर कहीं किसी गलत शख्स के हाथ लग गया तो?
देख भाई, मेरे काम इस पार्सल को यहीं तक छोड़ना था। चल यहाँ से, तू यहीं रुक। हाँ भाई, जैसा आपने बोला था मैंने पार्सल ठीक उसी जगह रख दिया है।
चलो अब निकलो वहां से, ठीक है?
ठीक है भाई, ओके भाई।
अब वहां से निकल ले।
समझ गया भाई। मैंने उसे पैसे के लिए नहीं मारा सर। मैं उसे क्यों मारूंगा? वो तो मेरा जिगरी दोस्त था। मैंने उसे अपने साथ ले जाकर बहुत बड़ी गलती की। वो मेरी वजह से ही मारा गया। मैं उसका गुनहगार हूँ सर।
क्या नाम बताया? तुम्हारे बाकी साथी कहाँ हैं?
हेलो।
शेख मोहम्मद।
अब जी सर, बोलिए सर।
डरो मत, एसएसपी Anwar Hussain बोल रहा हूँ।
जी सर, हुक्म कीजिए।
मुझे शेख मोहम्मद के बारे में बताओ।
अच्छा, आप उसके बारे में जानना चाहते हैं? वो जंगल के शेर की तरह बहादुर और गरीबों का मसीहा है सर। यहाँ के लोग उसकी दिल से इज्जत करते हैं सर।
ओके, और अगर मैं उसे अरेस्ट करना चाहूं तो?
सर, अगर आपने उसे अरेस्ट किया तो हंगामा हो जाएगा।
Just shut up.
जी सर।
मेरी बात जरा ध्यान से सुनो।
सुन रहा हूं सर।
<laughs> पुलिस मुझे अरेस्ट करने आएगी? उनमें इतनी हिम्मत है? कौन से राज्य की पुलिस आएगी अरेस्ट करने? महाराष्ट्र की, गुजरात की, आंध्र की या सीबीआई आएगी? अरे स्टेट क्या, सेंट्रल मिनिस्टर को भी मैं जेब में रखता हूँ। होम मिनिस्टर हो या चीफ मिनिस्टर, सबका नंबर है मेरे पास। सुना तुमने? इसका दिमाग खराब हो गया है, लगता है सुबह सुबह भांग पी रखी है। मुझे पुलिस अरेस्ट करेगी? <laughs>
चुप, बंदर की तरह ही क्या कर रहा है गधा।
देखिए, ये केस स्टेट पुलिस या सीबीआई का नहीं, आईबी इंटेलिजेंस ब्यूरो का है। समझ रहे हैं ना आप? अगर एक बार उन्होंने आपको पकड़ लिया तो मेरी बात कान खोलकर सुन लीजिए, फिर आपको कोई नहीं बचा पाएगा। देखिए, मेरी बात मान लीजिए, यहां से कहीं दूर चले जाइए। मेरा काम था समझाना, आगे आपकी मर्जी।
चल जल्दी गाड़ी निकाल।
ए, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ सर, मेरे होते हुए आप ये क्या कर रहे हैं? आप अकेले गए तो पकड़ लिए जाएंगे। आप मेरी गाड़ी में चलिए, मेरे साथ आपका कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता। चलिए। सर, यहां से आपको उस गाड़ी में जाना होगा।
तुम्हारा ये एहसान मैं कैसे चुकाऊंगा?
<laughs> अगर आप चाहें तो एहसान चुका सकते हैं।
ठीक है, मैं समझ गया।
<laughs>
ये लो।
सर, मैं एक बात तो भूल गया, इस गाड़ी में जाने के बाद आपका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। ये आपको ऐसी सेफ जगह ले जाएंगे कि आप हमेशा याद रखेंगे।
ठीक है, चलता हूं।
जी।
ए मंसूर, तूने मुझे धोखा दिया है, तुझे देख लूंगा मैं।
अब आप भौंकना बंद कर। तो जैसे चंद गद्दारों की वजह से हमारी पूरी कौम बदनाम होती है। ले जाइए इस कुत्ते के पिल्ले को।
कानून पता है ना, 24 घंटे के अंदर मुलजिम को कोर्ट में पेश करना होता है।
मुलजिम? कौन?
मैं और कौन?
तुम तो मेहमान हो।
नए हो ना, इसलिए मुझे नहीं जानते। मेरे कनेक्शन ऊपर तक है।
समझ गया, मतलब जितने आतंकी हमले हुए उसमें तेरा ही हाथ है।
ये तेरी गलतफहमी है, मैं एक शरीफ नागरिक हूँ।
शरीफ नागरिक नहीं तो गद्दार है।
एसपी, मुझे एक बार छोड़ तो दे, फिर तुझे बताता हूँ कि मेरे कनेक्शंस कहाँ कहाँ तक हैं।
क्या करेगा तू?
छोड़ के तो देख।
अनवर, छोड़ दो उसे। आप बैठिए भाई।
हाँ, बताओ इसको।
तुम इन्हें नहीं जानते, बहुत बड़े आदमी हैं ये, बहुत बहादुर। इस शहर के लोगों में इनके लिए बहुत इज्जत है, तुम्हें इनकी इज्जत करनी चाहिए। माफी चाहता हूं भाई, ये आपके बारे में नहीं जानता, माफ कर दीजिए इसे। भाई, उस पार्सल में क्या था जो आपने हैदर के हाथों भिजवाया था?
पार्सल किसने लिया और यासीन को खामखा क्यों मारा?
मैं कोई हैदर को नहीं जानता। और ये पार्सल का क्या चक्कर है मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। तुम लोगों ने उसके कहने पर मुझे अरेस्ट किया है। मुझे आप एक बात बताइए सर, अगर मैं आपके सामने किसी फिल्म स्टार का नाम लूं तो क्या आप जाके उसे अरेस्ट कर लोगे?
इसको तो मैं
एक जिम्मेदार नागरिक को आप इस तरह सता नहीं सकते।
मुझे लगता है हमसे कुछ गलती हुई है। ठीक है भाई, हो सकता है शेख मोहम्मद नाम का कोई दूसरा आदमी हो।
एक जैसे दिखने वाले इस दुनिया में बहुत सारे लोग होते हैं और एक नाम के हजारों लोग होते हैं, इसमें मेरी क्या गलती?
सही कहा। इस दुनिया में एक नाम के और एक जैसे दिखने वाले बहुत से लोग हैं। अनवर जिस शेख मोहम्मद को हम लोग ढूंढ रहे हैं वो ये नहीं है।
सर,
हैदर को पहचानने के लिए बुलाओ। अगर वो कह दे कि ये शेख मोहम्मद नहीं है तो भाई को रिलीज कर दो।
Okay sir.
<laughs>
सलाम वालेकुम साहब।
वालेकुम सलाम। सब ठीक है ना?
हाँ।
अच्छा यहाँ आओ। ये बताओ कि शेख मोहम्मद ये है कि नहीं? डरने की जरूरत नहीं है, तुम बस सच बताओ।
नहीं सर, ये वो नहीं है सर।
अच्छी तरह से पहचान लो, गलती नहीं होनी चाहिए।
ठीक है सर।
सोच समझ कर जवाब देना बेटा।
चलो देखो।
नहीं सर, ये वो शेख मोहम्मद नहीं है।
अनवर, तुमने भाई पर हाथ तो नहीं उठाया था?
ओह, क्या सर?
इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि भाई के कनेक्शन ऊपर तक हैं।
एक बात ध्यान से सुन लो, जैसे मैं बाहर निकलूंगा देखना मैं क्या करता हूं। तुम लोगों की शामत आ गई है, तुम सबको सस्पेंड करवा दूंगा मैं। अगर नहीं किया तो मेरा नाम शेख मोहम्मद नहीं।
अनवर शेख मोहम्मद को छोड़ दो।
सर, छोड़ दो इसे।
Okay sir.
अरे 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 मैंने तुमसे शेख मोहम्मद को छोड़ने के लिए कहा, वो तो उस वाले में है।
सर, सॉरी सर.
हाँ?
Okay sir.
Sorry sir, गलती हो, आप जाइए please.
Thank you sir. Sir ये तो कमाल हो गया, ये तो मेरे जैसा दिखता है, विश्वास नहीं होता। सर ऐसा लग रहा है मेरा जुड़वा भाई है। ए, क्या बकवास कर रहे, पागल है क्या? जानता नहीं क्या मैं ही शेख मोहम्मद हूँ? झूठ मत बोलो, तुम शेख मोहम्मद हो ही नहीं सकते।
शेख मोहम्मद साहब आप जा सकते हैं। इस दुनिया में एक ही शक्ल के 7 लोग होते हैं।
सर मैं ही शेख मोहम्मद हूँ, ये डुप्लीकेट है। साहब ये आदमी पागल है क्या?
आप जाइए जनाब, आपकी बीवी और आपके घर वाले बाहर आपका इंतजार कर रहे हैं, जाइए।
सर मैं सच बोलता हूँ, मैं शेख मोहम्मद हूँ। ए हैदर बोलना, मैंने कितनी बार तेरी मदद की है, तू बोलना, चुप क्यों है? बता इन्हें मैं ही शेख मोहम्मद हूँ। पुतले की तरह क्यों खड़ा है? बताना मैं ही शेख मोहम्मद हूँ। अरे इन लोगों को बता कि मैंने ही तुझे पार्सल दिया था, तू मेरे लिए काम करता है। साहब मैं सच बोल रहा हूँ, मैं ही शेख मोहम्मद हूँ। ये आदमी शेख मोहम्मद नहीं हो सकता है सर। सर सर मैं ही शेख मोहम्मद हूँ, ये नकली है।
सर, मैं ही शेख मोहम्मद हूँ।
जरा एक मिनट रुको, मुझे वो शेख मोहम्मद चाहिए जिसने हैदर के हाथों उस जगह पर रखने के लिए पार्सल भिजवाया था। अब अगर ये शेख मोहम्मद है तो फिर आप कौन है?
Hands up, everybody, hands up, hey. Hands up, everybody, hands up. Hands up, everybody, hands
sir, क्या मैं अब इसकी धुलाई कर दूं?
देर मत करो, शुरू हो जाओ।
Thank you sir. चाबी देना।
साहब, साहब प्लीज मुझे छोड़ दो।
क्यों बड़े आदमी,
साहब मैं फैमिली वाला आदमी हूँ साहब, मुझे जाने दो साहब। साहब मुझे कैंसर भी है साहब।
आजा, चल
साहब प्लीज जाने दो मुझे साहब, मुझे जाने दो, मैं सब कुछ सच सच बता दूंगा।
आजा।
सर बात यह है कि हैदर मेरे पास काम मांगने आया था और मुझे भी अपने काम के लिए एक भरोसेमंद आदमी की जरूरत थी।
हैदर तेरे लिए काम करता है और तू किसके लिए करता है?
बाला।
ये बाला कौन है?
सर बाला एक कॉन्ट्रैक्ट किलर है, वो पैसे के लिए कुछ भी कर सकता है।
Hands up, everybody, hands up, hey. Hands up, everybody, hands up. Hands up, everybody, hands up, hey. Hands up, everybody, hands up.
Hands up, everybody, hands up, hey. Hands up, everybody, hands up. Come in at the dance and you have to dance up. When you hear the reggae music and you put your hands up.
लगता है ये इतनी आसानी से मुंह नहीं खोलेगा।
अनवर इसके मुंह से सच उगलवाने के हम और भी तो रास्ते जानते हैं।
सर, एक रास्ता है सर, क्यों ना हम इसे एनकाउंटर में मार दें। बोल देंगे भागते हुए मारा गया या पेट का दर्द बर्दाश्त नहीं होने की वजह से खुदकुशी कर ली।
पेट का दर्द ये ठीक रहेगा, ऐसा ही करते हैं। शशु।
Yes sir.
सारे कैदियों को ग्राउंड फ्लोर पर शिफ्ट करो, कोई भी सबूत बचना नहीं चाहिए।
Okay sir. Attention wing 1 and 2, attention wing 3 and 4, सारे कैदियों को शिफ्ट करो अभी के अभी। Come on.
Sir मैं मर जाऊंगा सर, मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा है सर, बहुत दर्द हो रहा है सर। सर मैं मर जाऊंगा सर, मैं मर गया मैं सर, करवाइए सर, कुछ कीजिए सर, सर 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 कुछ कीजिए प्लीज प्लीज सर।
बाला से दर्द बर्दाश्त नहीं हो रहा है, कपड़ा लाओ, बांधो इसे।
सर मैं मर जाऊंगा, मैं मर जाऊंगा, कुछ तो कीजिए सर, बहुत दर्द हो रहा है।
ठीक हो जाएगा, खड़ा करो इसे, फिक्र मत करो।
सर सर मेरा क्या होगा सर, मेरे बीवी बच्चे सर, मैं मर जाऊंगा सर, मैं बहुत दर्द हो रहा है सर, सर
खींचो।
सर मुझे बहुत दर्द हो रहा है सर, सर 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 कुछ कीजिए सर, सर सर कुछ कीजिए।
मैं सब बताऊंगा, मैं बताऊंगा, मैं बताता हूँ, मुझे उतारो, मुझे उतारो प्लीज।
सर वो अंदर है।
You are perfectly all right mister Bhakti Sagar, आपको बिल्कुल कोई बीमारी नहीं है।
हाँ डॉक्टर आप क्या कह रहे हैं? जब मेरे पेट में दर्द हुआ और मैं अपोलो हॉस्पिटल गया तो उन्होंने बताया जो चिकन मैंने खाया था वो मेरे पेट में कुकड़ू कर रहा है।
कुकड़ू?
आप इतने हैरान क्यों हो रहे हैं? मैं तो आपके पास इसीलिए आया था क्योंकि आप इस शहर के सबसे बड़े डॉक्टर हैं। आपके हिसाब से मैं बिल्कुल ठीक हूँ, लेकिन मेरे पेट में चिकन कुकड़ू कर रहा है।
Second floor sir.
Last room sir. क्या बकवास कर रहे हैं?
बकवास नहीं है, उन्होंने कहा था मेरे पेट में जो चिकन है उसे ठंड लग गई है, छींकता है तो दर्द होता है।
ठंड? Who are you?
Police.
Police?
डॉक्टर नईम, बाला हमारी कस्टडी में है।
बाला का इलाज करते वक्त उसने हमें तुम्हारा नाम बताया था, तो हम खुद डॉक्टर यानी कि तुम्हारा इलाज करने आ गए।
इतने बड़े डॉक्टर हैं आप, आपको पता है लोग आपकी कितनी इज्जत करते हैं। हम आपको या आपके हॉस्पिटल को बदनाम करने नहीं आए। आप सिर्फ हमें कोऑपरेट कीजिए, इसी में समझदारी होगी।
वरना हर न्यूज़ चैनल और पेपर में तुम्हारे काले कारनामों को एक्सपोज कर देंगे। पुलिस पूरे हॉस्पिटल में फैली हुई है, इसलिए होशियारी मत करना।
सॉरी डॉक्टर, आप किसी से बात नहीं कर सकते।
मैं अपने लॉयर से बात करना चाहता हूँ।
बिल्कुल करना, लेकिन पहले हमसे बात करना।
हमें चलना चाहिए, नहीं तो डॉक्टर साहब मरीज बन जाएंगे।
अच्छा, नईम के ईमेल अकाउंट से सारे इनकमिंग और आउटगोइंग मैसेजेस चेक करो।
Sir. Okay sir.
देखो ऐसे कोई मैसेजेस हैं जो आरजे कोड के नाम से हो।
लॉगिन हुआ?
Yes sir.
ये वो मैसेजेस हैं जो हाल में ही भेजे गए हैं।
ये मर्डर इस महीने की 23 तारीख को हुआ सर।
यासीन की मौत के दिन डॉक्टर नईम को ईमेल मिला। वो मेल ऐसा था, फैल्कन लैंडेड, यानी कि पार्सल आ चुका है। फैल्कन मलिक भी हो सकता है।
मतलब डॉक्टर नईम ने जो जगह चुनी थी वो एक नेस्ट था।
हाँ, इसका मतलब उस जगह से है जहां से मलिक उस पार्सल को उठाकर लाने वाला था।
सर।
कोई इंफॉर्मेशन मिली?
सर, ये डॉक्टर नईम का जो मोबाइल नंबर है 9820040345, ये उसका रेगुलर नंबर है। मैंने सारी कॉल डिटेल्स चेक की है, कुछ नहीं मिला। उसके विजिटिंग कार्ड पर भी यही नंबर लिखा हुआ है, लेकिन उनके दूसरे नंबर में कुछ गड़बड़ है क्योंकि ये कनेक्शन फेक एड्रेस पर लिया गया है। नईम ने इस नंबर से न तो कोई कॉल की और न ही इसमें कोई नंबर सेव है। पर एक हफ्ते पहले उसे सिर्फ 40 सेकंड की एक कॉल आई थी।
कौन से नंबर से?
98846665।
तुमने ये नंबर डायल करके देखा?
यस सर, लेकिन आउट ऑफ कवरेज एरिया बता रहा है।
नंबर को ट्रैक करो। सेशु, तुमने नईम की सारी फाइल्स चेक की?
सर, डॉक्टर नईम पिछले 6 महीनों में 4 बार पाकिस्तान गया था।
वो वाली फाइल लेके आना।
9444008811 यही नंबर बताया था ना?
नहीं सर, वो नंबर दूसरा है।
उस नंबर का क्या हुआ?
वो नंबर अभी भी आउट ऑफ कवरेज एरिया है।
9444008811, इस नंबर को ट्रैक करो।
Okay sir.
ये तो NH 45 है सर। फोन करने वाला नेशनल हाईवे 45 पर सफर कर रहा है और ये हमसे ज्यादा दूर नहीं है। सिग्नल बिल्कुल वहीं से आ रहा है।
उस एरिया को कवर करो।
अली, तुम एक काम करो उस एरिया के हर main road, subway, hotels, lodges सबको चेक करो।
सर,
एक एक कोना छान मारो। ओके, खबर देते रहना।
सेशु, फोन मत उठाना। Track the number. अब ये नंबर तांबरम के पास कनेक्ट हो रहा है। हमें उसे शहर में घुसने से पहले पकड़ना है। पुलिस को अलर्ट करो।
चलो चलो ले चलो उन्हें।
सर क्या कर रहे हैं आप?
उनकी गाड़ी जब्त कर
इन सबको अंदर ले, यहाँ पे साइड में ले। बिना लाइसेंस के गाड़ी चलाते हैं। 150 नहीं, कुछ नहीं।
चिल्लाने का नहीं, चलो
चलो निकालो, 200 रुपए निकालो। चलो पावती फाड़ो।
ब्लास्ट हुआ है? कहाँ हुआ? ओह नो। अच्छा ध्यान से सुनो, सिक्योरिटी और बढ़ा दो, ना कोई इस इलाके से बाहर जा पाए और ना ही कोई अंदर आ पाए। हम 10 मिनट में पहुंच रहे हैं।
अच्छा, इस एम्बुलेंस में क्या था?
डेड बॉडी थी सर।
साथ में सिक्योरिटी भेजी या नहीं?
भेजिए सर।
हेलो, क्या? अच्छा ये बताओ, तुमने एम्बुलेंस में डेड बॉडीज कितनी भेजी थी?
15 सर।
ये तो 15 ही लग रही है।
नहीं सर, एक बॉडी कम है।
अनवर, ये मर्डर भी ठीक यासीन की तरह ही हुआ है, यानी ये वही है, कातिल शहर में है।
हेलो, ध्यान से सुनो, सारी इंटरनेशनल कॉल्स को ट्रैक करो, खासकर अफगानिस्तान और पाकिस्तान से आने वाली कॉल्स पर कड़ी नजर रखो। ओके?
कहो।
मेरे मिशन के कामयाब होने तक एक महफूज जगह पर मेरे ठहरने का इंतजाम किया हुआ है, ऐसा RJ1 ने कहा था, इसीलिए मैं हिंदुस्तान आ गया। लेकिन अभी तक मैं कुछ नहीं कर पाया और पुलिस की तलाशी भी ज्यादा हो गई। अब मैं क्या करूं?
सुनो मलिक, हिंदुस्तान की आईबी को तुम्हारी मौजूदगी का पता चल चुका है और वो तुम्हें ढूंढ निकालने में कोई कसर
एक मिनट, एक मिनट रुको, इस कॉल को फौरन ट्रैक करो।
हमारा मिशन नाकाम ना हो इसलिए RJ1 ने अपने आप को कुर्बान कर दिया।
इंदौर से कॉल कर रहा है, फौरन जाओ।
जल्दी करो, सब तरफ फैल जाओ। नईम की कुर्बानी को इज्जत दी जाएगी। मैंने अपनी मंजिल को छू लिया है हुजूर आला, अब सिर्फ झंडा फहराना बाकी है।
एक बात जान लो, हमारे वतन से जो भी कॉल आ रहे हैं वो लोग उसे ट्रेस कर रहे हैं और हो सकता है कि इस वक्त वो हम दोनों के बीच की बात भी सुन रहे हो।
सारे शहर में पुलिस मेरी तलाश कर रही है।
तुम RJ2 को कांटेक्ट करो, वो तुम्हें महफूज जगह पर पनाह देगा। और सुनो मलिक, अब से हम एक दूसरे से इस तरह कांटेक्ट नहीं करेंगे।
तो फिर मैं आपको अपडेट कैसे करूंगा?
Traditional way.
मतलब?
Through FF with fuel. अब से हम एक दूसरे से इस तरह कांटेक्ट नहीं करेंगे।
तो फिर मैं आपको अपडेट कैसे करूंगा?
Traditional way.
मतलब?
Through FF with fuel.
Repeat repeat, आखिर में क्या बोला वो सुनाओ।
Through FF with fuel.
Cut करो।
सर, RJ2 और RJ1 के बीच एक टर्मिनल है।
हाँ, हमारे लिए जानना जरूरी है कि वो आपस में क्या बात करते हैं, तभी उनके प्लान का पता चलेगा। Traditional way through FF with fuel, traditional way through FF with fuel.
चलो चलो जल्दी ऊपर चलो।
शायद हेडक्वार्टर्स के मिस्टर शर्मा इसे डिकोड कर सकते हैं। Shalini
Sir,
get Sharma online.
okay sir.
Hello
Sir, यहाँ पर तो कोई नहीं है।
क्या कहा?
लगता है वो भाग गया सर।
ओह नो सर, मलिक भाग गया।
जीत इतनी आसानी से नहीं मिलती अनवर, हम उसे जरूर पकड़ेंगे, don't worry. Shalini क्या हुआ?
सर, मिस्टर शर्मा सुबह की फ्लाइट से आ जाएंगे।
गुड।
सर, ये टेररिस्ट का कोड वर्ड है और इसका पहला शब्द रोमन भाषा का है और इसका दूसरा शब्द अमेरिका के ट्विन टावर्स की तरफ इशारा करता है।
MB का क्या मतलब है?
मेटल बैग, इसका मतलब फ्लाइट है सर। अगर हम उसको बेस मान लें तो FF का मतलब होगा fear factor, fair fair, fuel finder, function fair, feast folder, fulfil, feet flight, fast flight, feather flight या फर्स्ट फ्लाइट।
आपने अभी फेदर फ्लाइट कहा था ना?
जी हाँ।
यही है वो।
वो पक्षी पेलिकन हो सकता है सर।
पेलिकन तो माइग्रेट करने वाला पक्षी है सर।
अरे सुनो, पेलिकन की सारी जानकारी निकालो।
Okay sir.
अच्छा, तो ये पेलिकन पक्षी पाकिस्तान की तरफ से आता है। इसी पक्षी के जरिए ये आपस में कम्युनिकेट करते हैं।
हेलो
सर, अभी अभी किसी ने बर्ड सेंचुरी से फोन करके करुंगली के पुलिस स्टेशन में एक खबर दी है।
जल्दी बताओ।
किसी लड़की ने वहां अपने हिडन कैमरा से कोई सस्पिशियस एक्टिविटी रिकॉर्ड की है सर।
सर, इंफॉर्मेशन मिलते ही हमने इस पूरे इलाके को घेर लिया था। पुलिस उसकी तलाश में जुटी हुई। हमने पूरे इलाके को खाली करवा दिया है और हर जगह सिक्योरिटी को टाइट कर दिया है।
हाय, हेलो सर, इस तरफ सर।
हाय, कहाँ है वो?
ये देखिए सर। सर, हम लोग बर्ड्स को ट्रैक करने के लिए उनके पैरों में चिप लगा देते हैं। हम इसका इस्तेमाल बर्ड्स को ट्रैक करने के लिए करते हैं और आतंकवादी आपस में कम्युनिकेशन करने के लिए।
ये झील है कहाँ?
सर झील यहाँ है,
आपने कैमरा कहाँ लगाया हुआ है?
उस पेड़ पर सर।
ये पक्षी किस समय पर यहां आए होंगे?
मेरे रिकॉर्डिंग के हिसाब से रात 12 बजे के करीब।
ओके, आपको पता है वो पक्षी कहाँ से माइग्रेट होकर आए हैं?
ये पक्षी पाकिस्तान से आए हैं और हाँ, इसका भी रिकॉर्ड है मेरे पास।
अच्छा सर, अब चिप से उन्हें एक और मैसेज मिला होगा, है ना सर?
बिल्कुल। चिप से बर्ड ट्रैक की जा सकती हो तो आदमी क्यों नहीं। चलो।
दूसरी चिप चेन्नई में पुलिकाड में है।
Hands up, everybody, hands up. Hey, hands up, everybody, hands up. Hands up, everybody, hands.
My God. पीछे, सब पीछे जाओ। हेलो, मुझे सुन रहे हो? यहां पर माइंस बिछी हैं, कोई भी टीम यहां पर नहीं आएगी। सारे कमांडोज यहां से निकल जाओ राइट now, जल्दी करो।
Hands up, everybody, hands up. Hey, hands up, everybody, hands up. Hands up, everybody, hands up.
Weight 86, height 182।
Malik sir, हमारा अंदाजा ठीक निकला।
Now you can start your interrogations.
Yes sir.
मलिक, मुझे पता है ये तुम्हारा असली नाम नहीं है। असली नाम बताओ, अपना नाम बताओ। तुम इंडिया में क्यों आए हो? RJ2 क्या है और पेलिकन से तुमने कंप्यूटर चिप को क्यों निकाला? क्या था चिप में? ओके, तेरा नाम क्या है? इंडिया आने का मकसद क्या है?
तुम चाहे जो कर लो, मैं जवाब नहीं दूंगा।
तो जल्दी से अपना मुंह खोल और जवाब दे, समझा?
अनवर, रुक जाओ, मेरे पास आओ। ये आदमी इस तरह से टूटने वाला नहीं है। ये एक वेल ट्रेन्ड प्रोफेशनल आतंकवादी है। इसके ऊपर हमें नए तरीके आजमाने होंगे।
सब रेडी है ना?
रेडी है सर, लेकिन चेक कौन करेगा?
चेक मैं करूंगा ना।
ए, पागल हो गया क्या?
हाँ?
पता नहीं कितना खतरनाक है।
क्या बात कर रहे हो यार, तुम इसको खतरनाक बोलते हो? 15 साल से अपनी बीवी की चीखें सुन रहा हूँ, उसकी चीखों के सामने तो ये कुछ भी नहीं है। आप शुरू कीजिए, मैं तैयार हूँ।
ओके सर, ये लीजिए सर।
<laughs>
शेषु, एक बार फिर सोच ले, वरना बाद में पछताएगा।
अब इन छोटे मोटे काम में सोचना कैसा, इन सब काम में मैं एक्सपर्ट हूँ। हाँ। <laughs> अरे बढ़ाइए ना सर। <laughs> और बढ़ाइए।
हाँ।
अब तो तुझे अपना मुंह खोलना ही पड़ेगा।
तो फिलहाल हम 3 डेसिबल से शुरू करते हैं।
और बढ़ाओ।
इसकी तो ये ले।
सर, आप ऐसा नहीं कर सकते, इनके कान का पर्दा फट सकता है।
देखना अब तो ये मुंह खोल ही देगा।
ऑन कीजिए।
हीट बढ़ा दो।
अगर हमने और हीट बढ़ाई तो ये जलकर राख हो जाएगा।
ये तो कुछ बोलने का नाम ही नहीं ले रहा।
इसके इमोशंस के साथ खेलना होगा। ड्रग ट्रीटमेंट की तैयारी करो।
मुझे मलिक वापस चाहिए। जिस मकसद को पूरा करने के लिए मलिक हिंदुस्तान गया है, उस मकसद को मुकम्मल करके उसे यहां आना चाहिए। वो जिस हाल में यहां से गया है, बिना किसी प्रॉब्लम के उसे इधर होना चाहिए। उसके लिए मुझे जितनी भी दौलत खर्च करनी पड़े मैं करूंगा, चाहे कितनी भी जिंदगियां कुर्बान क्यों ना करनी पड़े, मुझे परवाह नहीं। मेरी नजर में मलिक से बढ़कर और कोई शख्स नहीं है। मुझे मलिक चाहिए बस।
मलिक, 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 मुझे सुन सकते हो? मलिक, डॉक्टर साहब डोज बढ़ाइए,
माफ कीजिए पर डोजेज बढ़ाने से इनकी जान का खतरा बढ़ जाएगा।
उसकी जिम्मेदारी हम लेते हैं। Malik,
Oh my God, pulse rate घटती जा रही है। Get me the antidotes. इनकी बात नहीं माननी चाहिए थी। Get me the clips. नब्ज़ चेक करो। Thank God, he is out of danger now.
Zoom the camera to him. और करो, फोटो पर जूम करो।
Khurshid, Khurshid,
Khurshid.
Hands up, everybody, hands up, hey. Hands up, everybody, hands up. Hands up, everybody, hands up, hey. Hands up, everybody, hands up.
अम्मी,
बोलो मेरी बच्ची।
अब्बा, अब्बा कब आएंगे?
मैं नहीं जानती खुर्शीद, वो मुझे कभी बता के नहीं जाते। तुम स्कूल जाओ।
अब्बा के बगैर मैं स्कूल नहीं जाऊंगी।
ऐसा नहीं कहते मेरी बच्ची, जब तुम स्कूल से लौटोगी ना तब अब्बा आ जाएंगे। चलो।
खुर्शीद,
अब्बा कब आएंगे?
खुर्शीद।
क्या है खुर्शीद बेटी?
अबे मेरे को हुल देता है, कान के नीचे दूंगा ना एक तेरे तो सम।
अबे चल छचुंदर, क्या करेगा तेरी तो
अबे चल बे साले, तेरी तो।
मेरे को मारेगा।
ए, क्या कर रहा है?
Commandos alert! All commandos alert! B wing के जेल में कुछ गड़बड़ चल रही है। सारे कमांडोज बी विंग की तरफ जाएं, जल्दी करें। चलो जल्दी करो।
क्या हुआ?
अपने अपने हथियार लो। किस तरफ जाना?
क्या हो रहा है?
चलो सब लोग फैल जाओ, फैल जाओ।
विंग बी में पहुंचना है, जल्दी करो।
दाहिनी तरफ देखो, अपने ए विंग में देखो, कोई है कि नहीं?
ओके, बी विंग में जाना होगा।
चेक करो, चेक करो।
अरे
हो रही है।
जल्दी करो, जल्दी, अपने गन्स रेडी रखो।
अरे इसको बाहर निकालो, बाहर निकालो, उठाओ, जल्दी करो, जल्दी करो, उस तरफ से आराम से
आराम से, आराम से, हटो। सिस्टर, इंजेक्शन तैयार करो।
हमारा प्लान काम कर गया सर, आगे क्या?
पहले डॉक्टर से मिलते हैं।
Hands up, everybody, hands up, hey. Hands up, everybody, hands up. Hands up, everybody, hands up, hey. Hands up, everybody, hands up.
Doctor, हम अपने प्लान के पहले स्टेप में कामयाब हो गए।
अगले स्टेप के लिए हमारे पास ज्यादा वक्त नहीं बचा है।
देखिए, मैं सब समझता हूं सर, आपको थोड़ा सब्र रखना होगा। जैसे ही मेरा काम खत्म होगा, आपका काम भी हो जाएगा।
आखिर कब तक होगा?
पक्का तो नहीं बोल सकते। इस तरह किसी भी आदमी को ज्यादा दिन तक बेहोश रखना खतरे से खाली नहीं है। अच्छा, वैसे उसका कंप्यूटर स्केच रेडी है, हम जल्दी ही ऑपरेशन शुरू कर देंगे।
हमें आपकी काबिलियत पर पूरा भरोसा है। आप अपने हिसाब से काम शुरू कीजिए doctor।
Thank you doctor.
Thank you.
ये मुझे क्या हो गया? मेरा यह हाल किसने कर दिया? कोई है? कोई मेरी आवाज को सुन सकता है?
मलिक, नहीं मलिक, मेरी बात सुनो, अपने आप को रिलैक्स करो, शांत हो जाओ, शांत हो जाओ मलिक, प्लीज।
ये क्या हो गया मुझे?
मैं डॉक्टर सलीम खान हूँ, मैं तुम्हारा इलाज कर रहा हूँ, मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगा, पहले शांत हो जाओ।
ये मेरे चेहरे को क्या हो गया?
सिस्टर, इंजेक्शन दो।
Yes doctor.
Doctor, doctor, ये मुझे क्या हो गया, ये मुझे बताइए ना।
बताता हूँ, सब बताता हूँ, सब्र करो। पिछले 20 साल से तुम कोमा में थे और बड़ी मुश्किल से तुम अभी अभी होश में आए हो। अब तुम ठीक हो, पर टेंशन लेने की या इमोशनल होने की जरूरत नहीं।
नो, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। एक्सीडेंट को 20 साल हो गए, क्या बकवास है। नहीं, मैं नहीं मानता।
जानता हूं मेरी बात पर यकीन करना मुश्किल है, पर यही सच है। तुम्हारे दिमाग और शरीर को अभी और आराम की जरूरत है। धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा। ओके सिस्टर, इन्हें इंजेक्शन दे दो और थोड़ा आराम करने दो।
Okay doctor.
Take care.
Doctor,
रुकिए, आप यहाँ आराम कीजिए।
ये पहला ऐसा केस है जिसमें कोई आदमी 20 साल बाद कोमा से बाहर आया है। जहां तक मुझे याद है 2007 में पोलैंड में ऐसा केस हुआ था और अब ये केस है।
मिस्टर मलिक, अब आप कैसा महसूस कर रहे हैं? आप कोई खास संदेश देना चाहते हैं?
अपनी पिछली जिंदगी के बारे में कुछ याद है?
आप किसी सवाल का जवाब क्यों नहीं दे रहे?
आप घबराइए नहीं, हमारे सवालों का जवाब दीजिए।
क्या आप अपने वतन वापस जाना चाहते हैं?
देखिए, ज्यादा सवालों से पेशेंट परेशान हो सकता।
हेलो, एक्सक्यूज मी, क्या हो रहा है ये? ये क्या नाटक है? अंदर कैसे आए आप लोग? चलिए बाहर।
हमारे साथ तमीज से पेश आइए सर, हम प्रेस रिपोर्टर्स हैं।
मुझे पता है, तुम्हें पता है ये कौन है? इंटरनेशनल टेररिस्ट है।
ये गर्मा गर्म खबर है सर।
Shut up. तुम जैसे मीडिया वाले ही ऐसे आतंकवादियों को हीरो बनाते हैं। शर्म आनी चाहिए। चलिए निकलिए बाहर, बाहर निकलिए। डॉक्टर, ये सब क्या तमाशा है?
तमाशा नहीं है सर, हमने 20 साल बाद इस आदमी को कोमा से निकाला है और आप हैं कि खुश होने के बजाय हमें डांट रहे हैं।
इसी बात का तो अफसोस है, इसे तो मर जाना चाहिए। क्या रे, क्या घूर रहा है तू मुझे? ये कोई 2-4 साल की बात नहीं, 20 सालों से झेल रहा हूं तुझे, 20 सालों से। दिमाग खराब कर दिया। आखिर मर क्यों नहीं जाता तू? तेरी शक्ल से भी नफरत है मुझे।
Sir sir please, sir please, आप ऐसा बर्ताव नहीं कर सकते। ये मेरा patient है।
Just shut up. ये पेशेंट नहीं है, ये हत्यारा है।
Hello sir.
Hello GK, sorry तुम्हें बेवक्त परेशान किया। निकिता जिसे हम मलिक की बेटी बनाकर भेज रहे थे, अब वो जिंदा नहीं।
Oh my God, लेकिन ये हुआ कैसे?
उसकी मौत भी एक मिशन में हुई। अब क्या किया जाए?
ये तो बहुत ही बुरी खबर है सर। It's really shocking. मेरे सारे प्लान्स फेल हो जाएंगे।
मैं समझता हूं जीके, लेकिन तुम्हें कुछ और करना होगा, दूसरा रास्ता ढूंढना ही होगा।
सर अभी तो मुझे कुछ भी नहीं सूझ रहा, but I try my level best.
Okay GK, wish you all the best.
Thank you sir.
कोई प्रॉब्लम है?
मिस्टर मलिक, देखिए तो आपसे मिलने कौन आया है।
Good morning mister Abul Hasan. मैं Victor Solomon from Amnesty International.
मैं अबुल हसन नहीं हूं।
क्या आप इस लड़की को पहचानते हैं?
मैं नहीं पहचानता।
इसका मतलब खुर्शीद आपकी बेटी नहीं है?
नहीं।
बेचारी लड़की। उसने एमनेस्टी इंटरनेशनल में एक एप्लीकेशन दी थी कि उसके मुताबिक तुम 20 साल पहले गायब हुए, उसके फादर अबुल हसन हो। लगता है मुझसे कुछ गलती हुई है। मैं एप्लीकेशन वापस कर देता हूं।
I am sorry.
It's okay. Washroom.
Wash basin वहां है।
Oh,
Good morning, Amnesty International.
चलता हूं।
Okay. Hello doctor.
अब कैसे हो मलिक, कैसा महसूस हो रहा है?
काफी अच्छा डॉक्टर। डॉक्टर,
हाँ
क्या आप मेरा एक काम करेंगे?
बोलो, क्या काम है?
विक्टर सोलमन नाम का आदमी यहां आया था, मैं उससे मिलना चाहता हूं। क्या आप मेरी मदद करेंगे?
सॉरी, मैं उसे नहीं जानता। मेरे पास उसका कोई कांटेक्ट नंबर नहीं।
डॉक्टर, मेरे पास एक कार्ड है, विक्टर सोलमन का कार्ड। प्लीज मेरी मदद कीजिए।
ओके, कोशिश करता हूँ।
Thank you.
Good night.
Malik को बचाने का सारा इंतजाम कर लिया था, मगर पता चला कि वो जेल में नहीं है।
इंडियन गवर्नमेंट अपना खेल खेल रही है, अब अपना खेल शुरू करो। मलिक को बाहर लाने के लिए हमारे पास वक्त कम है।
What can I do for you?
Sir, जो एप्लीकेशन आपने कल दिखाई थी वो लौटा दी है क्या?
नहीं, अभी तक तो नहीं लौट आई। क्यों?
उस लड़की की तस्वीर जो आपने मुझे दिखाई थी वो हूबहू मेरे दोस्त अबुल हसन की बेटी की जैसी है। अगर आप मुझे फाइल दिखाएं तो मैं आपकी मदद कर सकता हूं।
जरूर, क्यों नहीं।
हाँ, ये मेरे दोस्त की बेटी है। क्या मेरी उससे बात हो सकती है?
लेकिन बात करनी क्यों?
अबुल हसन को ढूंढने में उसकी मदद करने के लिए।
गुड, अगर तुम अबुल हसन को ढूंढ लो तो उस लड़की की बहुत मदद होगी।
नंबर?
उसका नंबर इस फाइल के अंदर ही है।
हाँ।
हेलो हेलो, खुर्शीद बोल रही हूँ। आप कौन?
ए, ए,
खुर्शीद बोल रही हूँ।
कौन हो तुम? यहां क्या कर रहे हो? अंदर कैसे आए तुम?
अरे
तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इसे फोन देने की?
देखिए, आप मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते। मैं एमनेस्टी इंटरनेशनल से आया हूं और इनसे मिलने के लिए मेरे पास परमिशन है।
हाँ तो? लेकिन क्या तुमने मुझसे परमिशन ली? तुम्हें पता है ये इंटरनेशनल टेररिस्ट है।
सॉरी सर, एमनेस्टी इंटरनेशनल के लोग अबुल हसन के नाम के आदमी को ढूंढ रहे हैं।
एक्सक्यूज मी, ये अबुल हसन नहीं है, मलिक नाम है इसका।
सॉरी।
आइंदा इस तरह की गलती नहीं होनी चाहिए। You may go now please. Sir, एक्टिंग कुछ ज्यादा तो नहीं हो गई?
हाँ? नहीं नहीं, बहुत बढ़िया, बल्कि तुम्हें तो फिल्मों में काम करना चाहिए।
Thanks
उसे यकीन हो गया है। एक मिनट,
sir.
मैं अपना फोन भूल गया था। अब हाँ।
मिस्टर विक्टर सोलमन, माफ कीजिए, मैं ही अबुल हसन हूं। आप मेरा यकीन कीजिए, मैं ही अबुल हसन हूं। Trust me.
Okay okay.
मैं अपनी बेटी से, अपनी लाडली बेटी से मिलना चाहता हूं। मुझे मिलवा दीजिए ना प्लीज।
उसने एप्लीकेशन दी है वीजा के लिए। मैं पूरी कोशिश करूंगा, विश्वास रखो।
Thank you. Khurshid, मेरी बच्ची क्यों रो रही है?
देखो ना, मेरी सहेलियां कैसा मेरा मजाक उड़ा रही है। स्कूल में भी ऐसा ही करती है। मैं आज से स्कूल नहीं जाऊंगी, कभी नहीं जाऊंगी।
छोटी छोटी बातों में रोते नहीं है। तेरे इलाज के लिए जितना भी खर्च होगा उतना खर्च करूंगा मैं। बड़े से बड़े डॉक्टर से तेरा इलाज करवाऊंगा। मैं तुझे पढ़ा लिखा के इतना बड़ा इंसान बनाऊंगा कि दुनिया वाले तुझ पर फख्र करेंगे। ये तेरे बाबा का वादा है।
कमाल है सर, मलिक जैसा टेररिस्ट रो रहा है।
यह है खून का रिश्ता। सैकड़ों लोगों की जान लेने वाला आज अपनी बेटी को मिलने के लिए कैसे तरस रहा है।
इस वक्त तो मलिक या अबुल हसन नहीं है, खुर्शीद का बाप है। खुर्शीद?
अब्बा,
मेरी बेटी खुर्शीद, तू इतनी बड़ी हो गई, माशाअल्लाह। तेरी अम्मी नहीं आई?
12 बरस पहले ही अम्मी अल्लाह को प्यारी हो गई।
या परवरदिगार उसे जन्नत नसीब दे।
आमीन। जानते हैं, आप दोनों के बगैर मैंने तर तर की ठोकरें खाई। आपके बगैर मैं अब यहाँ से नहीं जाऊंगी।
नूरुनिसा, वो तेरे साथ नहीं थी क्या?
नूर, नूर, नूरुनिसा।
हाँ मेरी बच्ची।
कौन है ये? मेरी परमिशन के बिना मैंने कहा था ना बिल्कुल अंदर मत आना। कौन है ये?
सर प्लीज, जिसे आप मलिक समझ रहे हो मलिक नहीं अबुल हसन है, और ये उसकी बेटी है खुर्शीद।
क्या बक रहे हो? 20 साल बाद अचानक ये कहां से पैदा हो गई? मैं यकीन के साथ कह सकता हूं कि इस लड़की को यहां हमारे दुश्मन ने ही भेजा होगा। ये भी उग्रवादी है। बोलो, क्या रिश्ता है तुम्हारा इससे? बताओ।
अब्बा, अब्बा,
Sir please.
Shut up. तुम एमनेस्टी इंटरनेशनल को बेवकूफ बना सकते हो, मुझे नहीं। पुलिस की मार पड़ते ही ये लड़की इसकी सारी सच्चाई उगल देगी।
नहीं, मेरी बच्ची को छोड़ दीजिए, वो आतंकवादी नहीं है। सर, सर उसे बचा लीजिए, वो आतंकवादी नहीं है, मेरी बेटी है वो।
चलो चुपचाप चलो।
सर इन्हें रोकिए, मैं आपके सामने हाथ जोड़ता हूँ, कुछ कीजिए सर, कुछ कीजिए, मेरी बेटी बेकसूर है सर।
अब्बा, मुझे अब्बा से मिलने दीजिए। मुझे अब्बा से बात करनी है। अब्बा,
मैं सब सच बताऊंगा, मैं सब सच बताऊंगा।
मेरा यकीन कीजिए। हाँ, ये बात है 2009 में 6 जुलाई की। तुम्हारे पीएम ने एक इमरजेंसी मीटिंग बुलाई थी।
आप लोग सोच रहे होंगे कि मैंने इमरजेंसी प्रेस मीटिंग क्यों बुलाई। इससे पहले कि मैं कुछ कहूं, आप सब लोग इसे देखिए।
हमारी धरती जो एक वक्त में अपने लोगों का पेट भरती थी, आज पूरी तरह बंजर हो गई है। सारी की सारी नदियां सूख गई हैं। सिंचाई के लिए पानी तक नहीं है। जो किसान पूरे देश के लिए अनाज उगाता आया है, आज वही किसान भूख से मर रहा है। वो अपने परिवार को दो वक्त की रोटी भी नहीं खिला पा रहा है।
आज पूरे 7 दिन हो गए, हमारे पेट में अनाज का एक दाना तक नहीं गया। हमारे बच्चों के लिए तो कुछ लेकर आई है ना, इन्हें कब तक भूखा रखेंगे हम?
जुगनू बेटा, बेटा उठो,
उठ जा।
ये लो खा लो,
ये तो बताओ तुम इतने दिन कहाँ चले गए थे? बताओ मुझे। ये क्या, इतने सारे पैसे ये कहाँ से लाए आप?
ये लो।
बताओ ना। हाँ? कुछ कहते क्यों नहीं? हाँ, ये क्या हुआ? हे ईश्वर, गुर्दा बेच के आप हमारे लिए खाना लेकर आई है, क्या किया?
बच्चों की भूख मुझसे देखी नहीं गई, इसलिए मैंने गुर्दा बेच दिया। जमींदार बाबू, जमींदार
ये पैसा बैग में रख, चल
ये क्या कर रहे
बाबू,
निकल यहाँ से।
हैं? हमें पैसे दे दीजिए, हमारे बच्चे भूखे मर जाएंगे।
ये क्या कर रहे हैं आप?
मेहरबानी करिए।
ये क्या कर रहे हैं आप?
अरे चल खड़ी हो जा।
हम कहाँ जाएंगे?
तेरे मर्द ने पैसा लिया तो मुझे वापस करने ही पड़ेंगे ना।
ऐसा मत कीजिए।
मेरे पैसे झाड़ में उगते हैं क्या? हाँ बोल।
आप तो जानती हैं इस बार अच्छी बारिश नहीं हुई है, मैं इतने पैसे कहाँ से लाऊंगा?
अरे मुझे नहीं पता कि तू पैसे कहाँ से लाएगा, मुझे मेरे पैसे चाहिए बस। समझा इसे, तुझे तेरा सुहाग चाहिए कि नहीं? हाँ?
नहीं नहीं, ऐसा मत करिए, मैं आपके पाँव पड़ती हूँ।
अरे चल, ये ड्रामा वामा बंद कर, मेरा पैर छोड़ बुढ़िया, चल हट, तू गाड़ी निकाल जल्दी।
नहीं जमींदार साहब, मैं आपके पैर पड़ता हूँ, मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ, ऐसा मत कीजिए
हम क्या करेंगे?
अरे छोड़ ना।
अरे कुछ तो रहम
जमींदार साहब, ऐसा मत कीजिए,
अरे कुछ नहीं होने वाला, रो धो के।
रहम करो, मेरे बच्चे भूखे मर जाएंगे।
मुझे मेरा पैसा चाहिए, तू मेरा पैर छोड़।
नहीं जमींदार साहब, ऐसा मत कीजिए,
ऐसा ऐसा नहीं कीजिए।
अरे तू एक काम कर, अपने बच्चों को भेज दे, चल हट।
मैं आपके पैर पड़ता हूँ।
हट।
अरे अब हम क्या करेंगे? ये क्या हो गया?
हम भारतवासी कब तक ये बर्दाश्त करते रहेंगे? किसान के इस देश में किसान खुद ही भूखा मर रहा है। खेती की समस्याओं से हार मानकर कब तक किसान आत्महत्या करते रहेंगे? हालात बदलने होंगे, हम उन्हें बदलेंगे। जिन मुद्दों पर हम आज बात करेंगे वो हैं सबसे पहली है पानी की गहराती समस्या और दूसरी कर्ज की वजह से आत्महत्या करते हुए किसान। और इन दोनों प्रॉब्लम का हल हमारे एक प्रोजेक्ट में है। इससे हमारे देश की सभी खेती की समस्याओं का समाधान निकल आएगा, जिसका नाम है the grand canal project, देश का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट। और इस प्रोजेक्ट की शुरुआत 14 नवंबर को कन्याकुमारी से की जाएगी।
लेकिन हमारे गिरोह का मकसद था इस रिवर प्रोजेक्ट की शुरुआत को किसी भी तरह रोकना।
और हमारे इस विशाल प्रोजेक्ट को अब कोई भी रोक नहीं सकता। हमारा देश अब उन्नति करेगा और जरूर जरूर करेगा, और जल्द ही ये प्रोजेक्ट पूरा होकर रहेगा। तो अब हम कन्याकुमारी में मिलेंगे 14 नवंबर को।
मीटिंग में आने वाले हर पॉलिटिशियन को खत्म करना ही हमारा मिशन था। हिंदुस्तान को नेस्तो नाबूद करना हमारा सबसे बड़ा मकसद था और इसीलिए मैंने high power semi nuclear torpedo bombs plant किए थे विंडमिल फार्म में, मीटिंग प्लेस से 25 किलोमीटर दूर, 100 मीटर गहरा। तबाही का पूरा सामान तैयार था और हमारे इस वार से उनका बच पाना नामुमकिन था।
मिस्टर मलिक,
हाँ?
इंजेक्शन ले लीजिए।
सर, उन्होंने 5 बॉम्ब प्लांट किए हैं और पांचों हाई इंटेंसिटी बॉम्ब्स हैं। 3 हमने डिफ्यूज कर दिए हैं, बाकी के 2 भी डिफ्यूज कर रहे हैं। अगर ये सारे बॉम्ब्स फट जाते तो 40 किलोमीटर्स का एरिया धरती के अंदर समा जाता। सर, इन बॉम्ब्स के जरिए वो लोग अप्राकृतिक भूकंप लाने की साजिश में थे।
हाँ, हाँ, हाँ? 2010 की दवाई? हाँ।
हेलो।
हेलो सर, मलिक अपनी बेटी से मिलना चाहता है।
एक मिनट सर, मलिक खुर्शीद से मिलना चाहता है।
हेलो, हाँ सुशो, मैं Nandini से बात करूंगा।
सर बताइए सर, क्या करना है? Okay sir, बिल्कुल सर, ओके।
security tight कर दो। ओके।
सर, इस तरह मैडम को अकेले भेजना खतरे से खाली नहीं होगा।
बस उसे कोई शक नहीं होना चाहिए। वो अपने सारे सीक्रेट अपनी बेटी को जरूर बताएगा। Let's try. Nandini, तुम्हें मलिक से मिलना होगा।
आओ बेटी आओ, बैठो। कैसी हो तुम? उस पुलिस वाले ने तुम्हें परेशान तो नहीं किया?
जी नहीं अब्बा, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। कुछ सवाल पूछे और बाद में 2-4 जगहों पर दस्तखत करने को कहा।
<laughs>
एम्बुलेंस
जल्दी करो, जल्दी करो, उठाओ उठाओ, ले जाओ ले जाओ इसे, जल्दी उठाओ, जल्दी करो, ले जाओ एम्बुलेंस में, संभाल कर ले जाओ,
कम ऑन, जल्दी लेकर आओ।
एम्बुलेंस में डालो, एम्बुलेंस में डालो, एम्बुलेंस में डालो, जल्दी एम्बुलेंस वाले, driver make it hurry,
क्या हुआ सर? Hello, क्या क्या बक रहे?
जल्दी जल्दी जल्दी, take him to the hospital.
ये कैसे हो गया? Oh my God. Sir, I am sorry sir.
सारी गलती मेरी ही थी अनवर, मेरी Nandini.
Sir, sir, आप एक अच्छे ऑफिसर हैं सर।
लेकिन पति बहुत बुरा। समाज का तो फायदा हुआ, पर मेरा नुकसान।
तैयारी ठीक से करो, सेट करो,
चलिए अंदर जाके बैठ जाइए। आप आइए, आप भी जाइए।
उसकी बॉडी में लगी माइक्रोचिप के बारे में कहीं उसे पता तो नहीं चल जाएगा?
हो सकता है, लेकिन उसके पहले ही हम उसे पकड़ लेंगे।
आप सभी लोगों को यहां देखकर मैं बयां नहीं कर सकता कि मुझे कितनी खुशी हो रही है। आज हम अपने देश का भविष्य बनाएंगे।
Oh yeah, that's it. Come on.
हमारे देश में बहुत सारी नदियां हैं और हम सारी नदियों को आपस में जोड़ने वाले हैं और ये काम हम आज और इसी वक्त शुरू करेंगे। हमारा देश एक कृषि प्रधान देश है और पानी हमारी एक जीवन रेखा है। विडंबना तो देखिए, एक तरफ लोग बाढ़ से मर रहे हैं तो दूसरी तरफ सूखे से मरे जा रहे हैं। जब आप अपने कंप्यूटर के सामने बैठते हैं तो सारी दुनिया आपकी पहुंच में होती है। दुनिया के किसी भी कोने में बैठे आदमी से आप बात कर सकते हैं एक छोटे से मोबाइल फोन से। पर क्या ये छोटी सी चीज आपके लिए रोटी पैदा कर सकती है? अब हमें अपने किसानों का जीवन स्तर सुधारना होगा और यही इस प्रोजेक्ट का उद्देश्य है।
Oh yeah, that's it. Come on.
पूरब से, पश्चिम से, उत्तर से, दक्षिण से आई हर नदी को हमें जोड़ना होगा और ऐसा करने से हमारे देश का हर एक किसान पानी की समस्या से मुक्त हो जाएगा।
खून कभी खून से अलग नहीं होता। हिंदुस्तानियों के खून का रंग एक है। तुम मासूम लोगों का खून बहाकर हमें आपस में लड़वाकर अलग करना चाहते हो। यह कोशिश सैकड़ों साल से हो रही है और हिंदुस्तान एक था और एक रहेगा। और याद रहे, इसे अलग करने की कोशिश की तो धरती से तुम्हारा नामो निशान, तुम्हारी हस्ती मिटा देंगे।
तुम लोग ऐसा क्यों कर रहे हो? आखिर तुम्हें इससे क्या हासिल होगा? निर्दोषों को मारकर क्या होगा? बहुत गलत कर रहे हो तुम लोग। सिर्फ एक ही चीज फैला रहे हो तुम, नफरत, और कुछ नहीं।
जिहाद का वास्ता देकर मासूम लोगों को बहकाया जाता है। तुम लोग आतंकवाद फैलाते रहोगे और हम उसे मिटाते रहेंगे। इसे जड़ से खत्म करेंगे।
जड़ से ही नहीं बल्कि हमेशा के लिए।
हमारे भारत देश की सारी नदियों को जोड़कर पूरे देश को पानी और समृद्धि दी जाएगी और हमारी धरती फिर से उपजाऊ होगी। वंदे मातरम।